commodity मार्केट से जुड़ी हर खबर सिर्फ NewsMarkets24 पर। खबर काम की।
नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel NewsMarkets24। खाद्य तेल के मार्केट से जुड़ी बड़ी खबर आ रही है आज सामने कि खाद्य तेलों में आपूर्ति का जो संकट है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और साथ ही आयात पर निर्भरता बढ़ने से घरेलू खाद्य उद्योग जो है वो काफी ज्यादा संकट में है। विस्तार से इस खबर पर नजर डालते हैं तो निरंतर बरसात के कारण मंडियों में कम आवक की वजह से देश के तेल तिलहन बाजारों में बुधवार के दिन सोयाबीन तिलहन, बिनौला तेल, मूंगफली तेल तिलहन में सुधार देखने को मिला, जबकि सामान्य कारोबार के बीच सरसों तेल तिलहन, सोया तेल, सीपी और पामोलिन के दाम अपने पूर्व स्तर पर बरकरार रहे। बाजार जानकारों ने ये बताया कि महाराष्ट्र के लातूर, सांगली जैसी जगहों पर 10 से 15 सितंबर के आसपास सोयाबीन की थोड़ी बहुत आवक शुरू होती है, लेकिन इस बार बरसात के आने के कारण इस फसल आने के बारे में कोई भी निश्चित जानकारी अभी तक नहीं मिली है। बरसात की वजह से मूंगफली की जो आवक है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो गई है। इसके अलावा त्योहारी सीजन की जो डिमांड है वो सामने है, जिससे मूंगफली तेल तिलहन और बिनौला तेल में सुधार दर्ज किया जा रहा है। सोयाबीन के डी ऑयल्ड केक यानी DOC की स्थानीय मांग और राजस्थान के कोटा में इसका भाव 3,900 रुपये प्रति क्विंटल बढ़कर 4,000 रुपये प्रति क्विंटल। सोयाबीन तिलहन में भी इसमें सुधार दर्ज किया गया। मलेशिया और शिकागो एक्सचेंज में मामूली तेजी मंदी दर्ज करी गई। रात शिकागो एक्सचेंज 2% से ज्यादा टूटा और इस वजह से सोया तेल के जो दाम है, जो सोयाबीन के जो दाम है वो अपने पूर्व स्तर पर बरकरार रहे। जानकारों के अनुसार सोयाबीन जैसे नरम तेल से भी महंगा होने के कारण देश में सीपीओ का जो आयात है वो कम हो रहा है। दूसरा, अक्टूबर में जो सोयाबीन की फसल आनी है उसकी आवक में बरसात की वजह से विलंब होने की भी संभावनाएं हैं। अक्टूबर से जो त्योहारी मांग है वो बढ़ जाती है और तिलहन फसल की आवक जो है उसके दौरान आयात भी कम होने का अनुमान नजर आ रहा है। सभी कारणों से पता चलता है कि अगले महीने त्योहारी दिनों में खाद्य तेल में विशेषकर सोयाबीन सहित कुछ अन्य तेलों में कमी होने की आशंकाएं जताई जा रही हैं। खासतौर से जानकारों का ये कहना है कि सरकार को उन सभी तत्वों को उजागर करना चाहिए जिन्होंने पिछले कई वर्षों से खाद्य तेलों की महंगाई की बात करके आज के देश के तेल तिलहन उद्योग को ICU में ला दिया है। जहां देश अपने मौजूदा वक्त में आयात पर पूरी तरह से निर्भर होने की ओर बढ़ चला है, वहीं भारी खाद्य तेल आयात के लिए देश को बड़ी मात्रा में विदेशी मुद्रा खर्च करनी पड़ती है। ऐसे प्रवक्ताओं को किस चीज से फायदा है और उनकी आखिर मंशा क्या है, इसकी इस बारे में भी खोजबीन करने की मांग सरकार से करी जा रही है। और फिलहाल जिस तरह से खाद्य तेल जो है वो पूरी तरह से आयात पर डिपेंड कर रहे हैं, तो एक घरेलू मार्केट में आपूर्ति का संकट बहुत ज़्यादा बना हुआ है, जिसकी वजह से देखा जाए तो सीधा असर जो है वो कीमतों पर पड़ता हुआ नजर आता है। सप्लाई में जो संकट है उसकी वजह से आने वाले टाइम में सबसे ज़्यादा कीमतों में उतार चढ़ाव देखा जाता है, जिसका असर आने वाले टाइम में आपको यहाँ पर भी घरेलू मार्केट में देखने को ज़रूर मिलेगा। कैसा असर पड़ेगा, कितना असर पड़ेगा, ये जानने के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने जरूर रहिए और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो NewsMarkets24 को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।
मिलते हैं आपसे अगली खबरों के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay safe. Thanks for watching. Bureau report, NewsMarkets24.